Art and culture में कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं घटी 2022 में, उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS में uppcs हो, बिहार PCS हो, mppsc हो, या आप देखिए कि वनडे एग्जाम जिसमें आपके स्टेट लेवल के एग्जाम भी रहते हैं और सेंट्रल लेवल के भी एग्जाम रहते हैं। तो भारतीय संस्कृति आप लोग पढ़ते भी होंगे, और अगर आप लोग सिविल सर्विस की स्टेट PCS की तैयारी करते होंगे तब तो आप लोग मुख्य परीक्षा में एक पूरा आप देखते हैं कि टॉपिक ही, एक सब्जेक्ट ही पढ़ते हैं कला एवं संस्कृति के बारे में। और ये आप देखिए हमारा प्यारा भारत है, ये तो आप लोग सुनते भी रहते होंगे कि विविधताओं से भरा हुआ है हमारा भारत। यहाँ आप देखेंगे हर जाति के, हर समुदाय के, हर धर्म के लोग देखने को मिल जाएंगे और बड़े शांति से रहते भी हैं। और आप देखेंगे कि अगर राजनीति ना हो उनके नाम पर तो वो बड़े अच्छी तरह से एक दूसरे का ख्याल भी रखते हैं। आप देखिए बहुत सारी भाषाएं बोलने वाले मिल जाते हैं। और नई दिल्ली हमारी राजधानी है। हमारे पड़ोसी हमें देखें पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार देखने को मिलेगा। चाइना आप देखिए हमारा पड़ोसी है, हमारे सांस्कृतिक संबंध भी काफ़ी मिलते जुलते हैं। पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी आप लोगों को देखने को मिलती है। आपने देखा है कि 2022 में अल्लूरी सीताराम राजू और रंपा आंदोलन काफ़ी चर्चा में रहा। साल 2022 में आई फिल्म ट्रिपल आर खासी चर्चा में रही है और आप सभी जानते हैं कि साउथ की मूवी है और अच्छी चली भी है। ये फिल्म जनजातीय रंपा आंदोलन की पृष्ठभूमि पर बनाई गई है और हाल ही में इस फिल्म के गाने नाटू नाटू को ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट किया गया है। और आपको बता दूं कि रंपा आंदोलन साल 1922 में आंध्र प्रदेश में हुआ था। इस आंदोलन की वजह थी आदिवासियों की पारंपरिक पोडू खेती पद्धति को खतरा, और इस आंदोलन का नेतृत्व किया था अल्लूरी सीताराम राजू ने। और क्रांतिकारी सीताराम राजू का जन्म अठारह सौ अंठानवे में आंध्र प्रदेश में हुआ था और फिल्म ट्रिपल आर में इन्हीं की कहानी दिखाई गई है। और 4 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अल्लूरी, अल्लूरी सीताराम राजू की कांस्य प्रतिमा का भी अनावरण किया है। देखिए एक और बात आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि हमारे देश में आप देखिए कि बहुत सारे राजा महाराजा रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे पहले उन्होंने जनजातीय क्षेत्रों में आप देखेंगे कोई हस्तक्षेप नहीं किया, लेकिन अंग्रेज जब से आए इन्होंने हर किसी का शोषण किया। शोषण का तरीका अलग था इनका, लेकिन आप देखिए जनजातियों के इलाके में ये छेड़छाड़ करने लगे। आप देखिए कि और भी जो जातियां थी, धर्म थे, उनके क्षेत्र में भी आप देखेंगे इनके द्वारा हस्तक्षेप किया, उसी की नाराजगी रही। और आप देखते हैं कि एक समय ऐसा भी आया कि सभी एक होकर लड़े भी। और आंध्र प्रदेश की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि वर्तमान आंध्र प्रदेश ये है, अमरावती इसकी राजधानी है। ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु से इसकी सीमा लगती है। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 175 सीटें हैं, विधानसभा विधानसभा में 175 सीटें हैं, विधान परिषद में आप देखेंगे अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 11 सीटें, लोकसभा में 25 सीटें हैं। एक लाख बासठ हजार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका आंध्र प्रदेश फैला हुआ है। चलिए, तो ये भी याद रखिएगा। ये अनंगताल झील ये क्यों चर्चा में रही? संस्कृति मंत्रालय के तहत मान राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण ने अनंत ताल झील को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया है। और यह झील दिल्ली में मेहरौली के पास आपको देखने को मिलेगी, जिसकी स्थापना तोमर नरेश अनंगपाल द्वितीय ने सोलह सौ माफ करिए दस सौ साठ में कराया था। और ऐतिहासिक साक्ष्यों के अनुसार तोमर वंश के शासकों ने ही दिल्लीका के नाम से दिल्ली शहर की स्थापना की थी। कई शिलालेखों और सिक्कों के अध्ययन सिक्कों के अध्ययन से प्रमाणित होता है कि तोमर नरेश अनंगपाल आठवीं से आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच दिल्ली और हरियाणा के शासक थे। बामियान बुद्ध, तो ये आप देखेंगे कि 1990 के दशक के दौरान अफगानिस्तान में तालिबानों ने बामियान बुद्ध की मूर्ति को नष्ट कर दिया था और जिससे कई बौद्ध धर्म प्रधान देश तालिबान के मुखर विरोधी हो गए थे। और साल 2021 में जब तालिबान ने दोबारा अफगानिस्तान पर कब्जा किया तो इन देशों को अपने पक्ष में करने और अफगानिस्तान में निवेश कर बढ़ाने के लिए तालिबान ने कहा कि वो मैस ऐनाक में स्थित प्राचीन बुद्ध प्रतिमाओं की रक्षा करेगा और नष्ट मूर्तियों के नष्ट मूर्तियों के कुछ ध्वंसावशेष बचे हैं जिनको संरक्षित करने के लिए तालिबान प्रयास भी कर रहा है। और आपको बता दूं कि बामियान हिंदू कुश के पहाड़ों में स्थित है, यहीं से होकर प्राचीन सिल्क रूट भी गुजरता था। और कुषाण शासकों के शासनकाल में इस इलाके में बौद्ध धर्म का बहुत प्रचार प्रसार भी हुआ। और पांचवी शताब्दी के दौरान यहाँ बलुआ पत्थर से काटकर बुद्ध की मूर्तियां बनाई गई थी। साल 2003 में यूनेस्को ने इस प्रतिमा के बचे हुए अवशेषों को विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल भी कर लिया था। और आप सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान तालिबानों का कब्जा हो चुका है। देखिए हमारे लद्दाख वाले हिस्से की सीमा लगती है तालिबान से, ठीक है।
मोढेरा, एक गुजरात के मेहसाना जिले में स्थित मोढेरा गांव सौर ऊर्जा से बिजली प्राप्त करने वाला देश का पहला गांव बन गया है। और इसके अलावा मोढेरा सूर्य मंदिर के लिए भी प्रसिद्ध है। हाल ही में सूर्य मंदिर को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की अस्थायी सूची में भी शामिल कर लिया गया है। और इस मंदिर का निर्माण चालुक्य नरेश भीम प्रथम ने 1026 से 1027 में कराया था। एक तो यहाँ आप लोग गुजरात के बारे में याद रखिएगा, और गुजरात को देखें तो आप लोग देखेंगे ये गांधीनगर इसकी राजधानी है गुजरात की। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे पाकिस्तान से लगती राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र इसके पड़ोसी हैं। विधानसभा में आप देखेंगे कि एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। यूनेस्को की भी बात हुई है तो यूनेस्को के बारे में तो मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि आप लोग इस तरह की जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनके बारे में जरूर याद रखिएगा, उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी। पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। संत तुकाराम शिला मंदिर, ये आप देखेंगे कि 14 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संत तुकाराम की शिला मंदिर का उद्घाटन किया है। यह मंदिर पुणे से लगभग 30 किलोमीटर दूर देहू नामक जगह पर है। देहू संत तुकाराम का जन्म स्थान था। आपको बता दूं कि संत तुकाराम ने सत्रहवीं सदी में महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन की नींव डाली थी। वे भगवान विष्णु के विट्ठल स्वरूप के भक्त थे। अब देखिए महाराष्ट्र की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि मुंबई इसकी राजधानी है और इसकी सीमा आप देखेंगे गुजरात से लगती है, मध्य प्रदेश से लगती है, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा से लगती है। विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में उन्नीस सीटें हैं, लोकसभा में अड़तालीस सीटें हैं। तीन लाख तीन लाख हजार तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल में तीसरे नंबर पर है भारत में आपका महाराष्ट्र। पहले पर मध्य प्रदेश, माफ करिए, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे पर महाराष्ट्र। जब तक जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा छत्तीसगढ़ था ना, एक नवंबर सन 2000 के पहले क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था मध्य प्रदेश ही, लेकिन छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद अब दूसरे नंबर पर आता है, पहले पर राजस्थान पहुंच गया है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार, साहित्य के क्षेत्र में साल 2022 का नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखिका एनी एर्नॉक्स को दिया गया है। यह पुरस्कार उन्हें साहस और निदानिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं के लिए दिया गया है। और साल 1940 में फ्रांस में जन्मी एनी का पालन पोषण फ्रांस के एक छोटे से शहर यबीटोट में हुआ है और उनकी कृति द ईयर्स को इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार के लिए भी चुना गया था। अल्फ्रेड नोबेल की याद में एक तरह से आप देखिए पुरस्कार दिए जाते हैं, 1901 से शुरू हुए थे।
शांति का नोबेल पुरस्कार, शांति के क्षेत्र में आप देखिए 2022 का नोबेल पुरस्कार बेलारूस के मानवाधिकार अधिवक्ता एलेस बलियात्स्की और रूसी मानवाधिकार संगठन मेमोरियल, यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज को दिया गया है। तीन देशों के लोगों और संगठनों के बीच यह पुरस्कार देने के पीछे का मुख्य उद्देश्य परोक्ष रूप से रूस यूक्रेन के मध्य चल रहे संघर्ष का संदेश देना है। और पुरस्कार राशि बेलारूस की अधिवक्ता और दोनों देशों के संगठनों के बीच संयुक्त रूप से वितरित कर दी गई है। आप सभी देख रहे हैं कि यूक्रेन और रूस के बीच लंबे समय से युद्ध चल रहा है, कब खत्म होगा ये भी पता नहीं। और सबसे ज़्यादा इससे नुकसान आप देखिए यूक्रेन को, यूक्रेन के लोगों को झेलना पड़ रहा है। आदि शंकराचार्य, आदि गुरु शंकराचार्य के जन्म स्थान को राष्ट्रीय महत्व के स्मारक में शामिल करने की घोषणा की गई है। और इससे पहले नवंबर दो, नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तराखंड के केदारनाथ में शंकराचार्य की 216 फीट ऊंची मूर्ति का भी अनावरण किया था। और शंकराचार्य का जन्म केरल के कलाड़ी गांव में हुआ था। आदि गुरु शंकराचार्य को भगवान शिव का अवतार भी मान, माना जाता है। उन्होंने बचपन में ही संन्यास ले लिया था और हिंदू धर्म की पुनर्स्थापना के लिए इन्होंने अद्वैत बात का मत दिया और उन्होंने वेदांत के अध्ययन के लिए भारत में चार केंद्रों की स्थापना की, जिन्हें हम लोग चार धाम के नाम से जानते हैं। केरल की अगर हम लोग बात करें ना तो दक्षिण भारत में आपको केरल देखने को मिल जाएगा। चलिए एक बार केरल दिखा देता हूं आपको। ये केरल तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी है और इसकी सीमा आप देखिए कर्नाटक तमिलनाडु से लगती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में एक सौ इकतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में नौ सीटें हैं, लोकसभा में बीस सीटें हैं। अड़तीस हजार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका केरल फैला हुआ है। जब भी कोई इंडेक्स आता है साक्षरता की, महिलाओं के लिंग अनुपात या महिलाओं की स्थिति की देख लीजिए, स्वास्थ्य की देख लीजिए, तो केरल टॉप पर रहता है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी, तो आप देखेंगे रामानुजाचार्य की एक हजारवीं जयंती के अवसर पर हैदराबाद के मुंचिंतल गांव में समता मूर्ति और अथवा स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का अनावरण किया गया है। इस मूर्ति की ऊंचाई 216 फीट है और वैष्णव संप्रदाय के सन्यासी त्रिदंडी चिन्ना जीयर स्वामी के आश्रम में इस मूर्ति को लगाया गया है। और रामानुजाचार्य ने विशिष्टाद्वैत बात मत का प्रतिपादन किया था और वे जात पात और छुआछूत का विरोध करते थे, इसलिए उनकी मूर्ति को स्टैचू ऑफ इक्वलिटी नाम दिया गया है। हैदराबाद की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि तेलंगाना की ये राजधानी है और 2 जून 2014 में तेलंगाना को राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से लगती है।
और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 119 सीटें हैं, विधान परिषद में 40 सीटें हैं, राज्यसभा में सात सीटें हैं, लोकसभा में सत्रह सीटें हैं। एक लाख बारह हज़ार सतहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जब भी कोई राज्य किसी भी कारण से चर्चा में रहता है तो उसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। सुभाष चंद्र बोस, तेईस जनवरी 2022 को सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर इंडिया गेट के पास उनकी होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया गया है। और इसी जगह पर सितंबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुभाष चंद्र बोस की अट्ठाईस फीट ऊंची ग्रेनाइट की प्रतिमा का अनावरण किया है। महान क्रांतिकारी सुभाष चंद्र बोस ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान साल 1943 में आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व किया था। आज़ाद हिंद फौज में शामिल होने से पहले सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे। उन्होंने साल 1938 में कांग्रेस के हरिपुर अधिवेशन की अध्यक्षता भी की थी और सुभाष चंद्र बोस ने ही सबसे पहले महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। होयसल मंदिर, एक कर्नाटक के बेलूर, हेलीविड और रामपुरा के मंदिर को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामांकित किया गया है। और साल 2014 में इन स्मारकों को यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था और इन मंदिरों का निर्माण होयसल वंश के राजाओं के द्वारा कराया गया था। होयसल वंश के राजाओं ने 1110 से 1320 के दौरान दक्षिण भारत में शासन किया था और शुरुआत में इनकी राजधानी बेलूर थी, लेकिन बाद में इनकी राजधानी बदलकर हलेबिड हो गई थी। और कर्नाटक को आप लोग देखना चाहें तो बेंगलोर इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि इसकी सीमा गोवा से लगती है, महाराष्ट्र से लगती है, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु से लगती है और आप देखेंगे केरल भी इससे भी लगती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे भी राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में आपका कर्नाटक फैला हुआ है, दक्षिण भारत में है। चोरी चोरा घटना, ये 5 फरवरी 2022 को चोरी चोरा घटना के 100 साल पूरे हुए हैं और 1921 में रॉलेट एक्ट के विरोध में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था, लेकिन 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर के पास चोरी चोरा नामक जगह पर आंदोलनकारियों ने एक पुलिस स्टेशन में जला दिया था। इस घटना के दौरान 3 नागरिकों और 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी और गांधी जी ने अहिंसा के घोर समर्थक थे, आप सभी जानते हैं, इसलिए इन्होंने इस घटना के बाद असहयोग आंदोलन रोक दिया था। पाइका विद्रोह, ये आप देखें केंद्र सरकार ने पाइका विद्रोह को भारत का पहला स्वतंत्रता आंदोलन नहीं माना जा सकता है। किसने कहा है? केंद्र सरकार ने। साल 2017 से उड़ीसा केंद्र सरकार से पाइका विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम घोषित करने के लिए प्रयास कर रहा है और वर्तमान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांतिकारी विद्रोह को ही प्रथम स्वतंत्रता संग्राम माना जाता है। आपको बता दूं कि 1817 से 1825 के दौरान उड़ीसा के आदिवासी जनजातियों ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ सशक्त विद्रोह किया था और पाइका का शाब्दिक अर्थ होता है पैदल सैनिक। यह विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के सैनिक विद्रोह से 40 वर्ष पूर्व हुआ था।
एक बात और आपको बता दूं, अठारह सौ सत्तावन या उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले भी विद्रोह होते रहे, आंदोलन होते रहे, लेकिन आप देखिए किसी जाति का था वो, किसी धर्म का था, एक समूह का था, लेकिन आप देखिए सभी ने जब सोचा कि हमारा सबका शोषण हो ही रहा है और हमें आज़ादी चाहिए अंग्रेजों से ही, तो एक साथ होकर क्यों ना लड़ा जाए, और एकता की मजबूत ही होती है, अलग ही बात होती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और उड़ीसा को अगर आप लोग देखना चाहें तो उड़ीसा चलिए, ये उड़ीसा है, भुवनेश्वर इसकी राजधानी है और इसकी सीमा पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश से लगती है। विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं। एक लाख पचपन हजार सात सौ सात, सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उड़ीसा मंदिर वास्तुकला, ये आप देखेंगे कि भुवनेश्वर में स्थित लिंगराज मंदिर सहित अन्य आठ मंदिरों को विशेष कानून के अंदर रखने के लिए उड़ीसा सरकार ने अध्यादेश पारित किया था और जिस पर केंद्र सरकार ने रोक लगा दी है। और संस्कृति मंत्रालय से संबंधित अध्यादेश के विषय में कहा गया है कि इस तरह का अध्यादेश लाने की शक्ति राज्य सरकार को नहीं प्रदान की गई है। लिंगराज मंदिर भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर है और जिसका निर्माण याति वंश के राजाओं ने दस सौ दसवीं और ग्यारहवीं सदी के बीच करवाया था। उड़ीसा के मंदिर कलिंग स्थापत्य कला का उत्कृष्ट उत्कृष्ट उदाहरण है। देखिए अध्यादेश कहने का मतलब होता है कि आप देखिए जब विधानसभा ना चल रही हो, लोकसभा राज्यसभा ना चल रही हो, तो वहां आप देखेंगे कि क्या लाया जाता है, आपका अध्यादेश लाया जाता है। और आप लोगों ने पढ़ा होगा अनुच्छेद 123, अनुच्छेद 1 2 3, 1 2 3, ये आप देखेंगे कि जब संसद के विरासती विश्रांति काल होता है तो उस समय अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति किसके पास है, राष्ट्रपति के पास। लेकिन आप देखते हैं कि कानून के बराबर ही इसमें शक्ति होती है, उतना ही आप देखें काम करता है, लेकिन लोकसभा और राज्यसभा बैठने के बाद इसे पास करवाना होता है, ठीक है। और अगर हम लोग राज्यपाल के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो आप विधानमंडल में विश्रांति काल हो, उस समय अध्यादेश कौन ला सकता है, राज्यपाल ला सकता है, लेकिन उसे भी आप देखिए विधानमंडल से पास करवाना होता है बाद में। राजा राम मोहन राय साल 2022 में भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत राजा राम मोहन राय की 250वीं जयंती मनाई गई है। और 19वीं सदी के महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा को समाप्त करने के लिए अथक प्रयास भी किए थे और इन्हीं के प्रयास के कारण आप देखेंगे ये खत्म हुआ था। इसके अलावा उन्होंने तत्कालीन समाज में फैले पाखंड और आडंबरों को समाप्त करने के लिए ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी और समाज में महिलाओं के अधिकारों और उनकी शिक्षा के लिए उन्होंने व्यापक प्रयास भी किए थे। फिलोसफर थे एक, आप सभी जानते होंगे। 22 मई 1972 में, 22 मई राजा राम राजा राम मोहन राय के बारे में नहीं जानते हो? 22 मई 1772 में इनका जन्म हुआ था। 27 सितंबर 1833 में इनकी डेथ हो गई थी। भारत के फ्लैग कोड के लिए संशोधन की बात हो रही है। तिरंगा आप लोग देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। तो भारत के ध्वज संहिता यानी कि फ्लैग कोड में संशोधन किया गया है। अब तिरंगे को 24 घंटे अथवा अर्थात सूर्यास्त के बाद भी फहराया जा सकता है। इस संशोधन के पहले सूर्यास्त के बाद तिरंगा नहीं फहराया जाता था। इसके लिए फ्लैग कोड 2002 में बदलाव किया गया है। स्टेट एम्बेल एम्बेलेम ऑफ इंडिया, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सेंट्रल विस्टा के तहत नए संसद भवन का निर्माण किया जा रहा है और इस नए भवन की छत पर अशोक स्तंभ की प्रतिकृति का निर्माण किया गया है और 6.5 मीटर ऊंचे राष्ट्रीय प्रतीक के निर्माण में 90% तक तांबे का इस्तेमाल किया गया है। इसको लेकर काफी विवाद भी हुआ। इसकी मूल बनावट से ये प्रतीक भिन्न है। विपक्ष ने निशाना भी साधा था। चोलकालीन मूर्तियां पिछले साल चर्चा में रही फिल्म पोन्नियन सेल्वन पार्ट 1 समृद्ध चोल साम्राज्य की विरासत को प्रदर्शित करती है। और चोल साम्राज्य जितना अपने विस्तृत और संगठित राज्य के लिए फेमस था, उतना ही प्रसिद्ध था उस काल के मंदिर और मूर्तियों के लिए। चोलकालीन स्थापत्य कला, मूर्ति कला सुंदरता के मामले में बेजोड़ थी और शिव की नटराज प्रतिमा चोलकालीन कला की ही देन थी। और 1960 के दशक में चोलकालीन नरेश्वरन सेवन मंदिर से बहुत सारी कांस्य मूर्तियां चोरी हो गई थी और जिसे यूएसए के संग्रहालय में रखा गया था। हाल ही में तमिलनाडु की आइडल विंग सीआईडी ने छह चोल युगीन मूर्तियों को पुनः प्राप्त करने के लिए यूएसए के अधिकारियों को मूर्तियों से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज सौंपे हैं। तमिलनाडु को आप लोग देखना चाहें तो चलिए तमिलनाडु देख लीजिए। ये आप देखेंगे दक्षिण भारत चलेंगे तो आप लोग चेन्नई देखने को मिलेगा, तमिलनाडु की राजधानी है। तमिलनाडु की सीमा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल से लगती है, तीन राज्यों से लगती है। यहाँ विधानसभा में 234 सीटें हैं, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में 18 सीटें हैं। एक लाख तीस हजार अंठावन वर्ग किलोमीटर में आपका फैला गया है। और बहुत सारी मूर्तियाँ आप देखिए हमारे देश से चोरी होती हैं, बाहरी देशों में चली जाती हैं। भारतीय नौसेना ध्वज, भारतीय सेना के अलग अलग प्रारूपों को प्रदर्शित करने के लिए तीनों सेनाओं, थल सेना, वायुसेना और नौसेना के अलग अलग झंडे हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना के ध्वज के डिजाइन में परिवर्तन किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इस नए झंडे का अनावरण 4 दिसंबर को नौसेना दिवस के अवसर पर किया था। और वर्तमान नौसेना के ध्वज पर सफेद पृष्ठभूमि लाल रंग से क्षैतिज और लंबवत रेखाएं बनी हुई हैं। झंडे के बीच में नीले अष्टकोण के साथ राष्ट्रीय प्रतीक नेशनल एम्बेलम बना हुआ है। इसके अलावा ध्वज के ऊपरी कोने में सेंट जॉर्ज के क्रॉस को हटाकर वहां तिरंगा लगा दिया गया है।
महाकालेश्वर मंदिर, ये आप देखिए महाकालेश्वर मंदिर में मेगा कॉरिडोर प्रोजेक्ट के तहत एक बड़े कॉरिडोर का निर्माण किया गया जा रहा है और श्रद्धालुओं की बढ़ती हुई भीड़ को संभालने के लिए इस कॉरिडोर को निर्माण किया जा रहा है। और पिछले साल इस कॉरिडोर के प्रथम चरण का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी साहब ने किया था। और महाकालेश्वर मंदिर द्वादश ज्योतिर्लिंग में से एक है और भारत का प्रमुख तीर्थ स्थान है। इसके अलावा उज्जैन में हर साल आप देखते हैं कि हर बारह साल में क्षिप्रा नदी के तट पर कुंभ का मेला भी लगता है। उज्जैन की महाकालेश्वर मंदिर की बात करें, मध्य प्रदेश में देखते हैं भोपाल इसकी राजधानी है मध्य प्रदेश की, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र से सीमा लगती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ वर्तमान में विधानसभा में 230 सीटें हैं, 230 सीटें, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। कुतुब कुतुब शाही मकबरा, कुतुब शाही मकबरे में स्थित गोलकुंडा स्टेप वेल को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया पैसिफिक अवार्ड के तहत अवार्ड ऑफ डिस्ट्रक्शन प्रदान किया गया है। ये स्टेप वेल गोलकुंडा किले के कुतुब शाही मकबरे में स्थित है और ईरानी शैली में बनी इस स्टेप वेल स्टेप वेल का निर्माण सोलहवीं सदी में कराया गया था। यह मकबरा हैदराबाद में स्थित कई संस्कृतियों का संरक्षण है। यह मकबरा हिंदू, फारसी और पठानी वास्तुकला शैली का इस्तेमाल करके बनाया गया है। यह मकबरा सात कुतुब शाही राजाओं को समर्पित है और उन्होंने लगभग 170 वर्षों तक गोलकुंडा पर शासन किया था। मानगढ़ ये नरसंहार साल 1913 में राजस्थान के बांसवाड़ा के पास मानगढ़ में लगभग पंद्रह सौ निहत्थे आदिवासी जनजातियों पर ब्रिटिश हुकूमत ने फायरिंग कर दी थी और साल 2020 में प्रधानमंत्री मोदी मानगढ़ पहुंचे थे। उन्होंने राज्य सरकार की इसे इतिहास के पन्नों में गुम हो चुकी इन घटनाओं की जानकारी लोगों तक पहुंचाने की अपील भी की थी। गुरु गोविंद आदिवासी आंदोलन के नेता थे और ब्रिटिश हुकूमत के शोषण के खिलाफ विद्रोह में वो आदिवासियों का नेतृत्व भी कर रहे थे। और गुजरात की, किसकी राजस्थान की बात करें तो जयपुर इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे कि किससे लगती है, पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा और पंजाब से लगती है। विधानसभा में आप देखेंगे कि 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान। ललित बरफूकन, हाल ही में अहोम विद्रोह के नेता ललित बरफूकन की 400वीं जयंती मनाने के लिए दिल्ली में तीन दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम को मनाने का मुख्य उद्देश्य यह है कि देश के लोग लचित बरफूकन की वीरता और युद्ध कौशल के बारे में जानें। ललित बरफूकन का जन्म 24 नवंबर 1622 को हुआ था। वे अहोम सेना के सेनापति थे। साल 1671 में सराय घाट के युद्ध में उन्होंने अद्भुत वीरता का परिचय दिया था। और आप सभी जानते हैं कि देखिए बहुत सारे ऐसे योद्धा रहे हैं जो आप देखिए कि बाहरी लोगों से लड़े हैं, लेकिन आप देखिए फिर भी हम लोग लोग उनके बारे में नहीं जानते हैं, उन्हें इतिहास में जगह नहीं मिल पाई है।
ये आप देखें काशी तमिल संगम की बात हो रही है, किसकी? ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में उत्तर और दक्षिण की सभ्यताओं के समागम के लिए काशी तमिल संगम का आयोजन किया गया है। इस समय समारोह का आयोजन 16 नवंबर से एक महीने के लिए किया गया था। इस आयोजन का मुख्य उद्देश्य दो महान पुरातन संस्कृतियों के बीच सेतु निर्माण करना। ये बनारस में हुआ, उत्तर प्रदेश में बनारस आप लोग देखते हैं ना, जहां से प्रधानमंत्री साहब लोकसभा सदस्य हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगती है इसकी। आठ तो आपके राज्य हैं, एक केंद्र शासित प्रदेश है। राजनीति की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी यहाँ। तो ये art and culture से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं थी, उनके बारे में हम लोगों ने जान लिया है। और हो सकता है कि एक दो क्वेश्चंस पूछ ले, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं हैं। वैसे तो आप देखते हैं बहुत सारी घटनाएं घटी हैं और उनके बारे में आप लोगों ने current affairs में पढ़ा होगा, लेकिन उनमें से भी अगर हम लोग महत्वपूर्ण घटनाओं को चुनें तो ये महत्वपूर्ण घटनाएं हो जाती हैं।